तो आप सभी को मेरा नमस्कार। AJAY STAR LLB में आप सभी का स्वागत है। मेरे वीडियो को देखने से पहले मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक चला जाए। और मैं ये बताना चाहता हूं कि जो मैं विषय इस समय कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा रहा हूं, इसमें मैं केवल बेयर से ही पढ़ा रहा हूं कि ताकि कम समय है, 12 तारीख को आपका एग्ज़ाम है, कम समय में जल्दी से उसका रिवीजन कराया जा सके। और उम्मीद करता हूं कि इसमें जो केसेज हैं, केसेज को आप मान लीजिए प्रैक्टिस कर, जो घटना चक्र है उसे प्रैक्टिस आप करते होंगे तो उसको आप अच्छे तरीके से उस केसेज को आप तैयार कर लेंगे। इस समय जो है बस हम आपको यही बताना चाहेंगे कि सेक्शनों को कैसे हम तैयार करते हैं, अब ईयर को कैसे तोड़ के एलिमेंट जो है उसको हम बाहर निकालते हैं, उसके बारे में हम बताते हैं। तो इस समय का जो अब तक मैंने जो पढ़ा दिया है आपको, एक से लेकर मैंने अभी तक 9 तक मैंने पढ़ा दिया है, धारा जो है सेक्शन है मैंने पढ़ा दिया है। और 9 के बाद हम पढ़ते हैं टेन। टेन के बारे में हम पढ़ते हैं कि कौन से करार संविदाएँ हैं। तो धारा 10 में एक सूक्ति है जिसमें ये बताया जाता है, अक्सर मेंस में भी पूछता है और प्री में भी ये पूछता है इसका क्या मतलब होता है, कि उसमें दिया गया है कि सभी संविदाएँ करार होती हैं किंतु सभी करार संविदा नहीं होती हैं। इससे क्या तात्पर्य होता है? इससे ये तात्पर्य ये होता निकलता है कि जितनी भी समाज में जो यानी संविदाएँ जो होती हैं वो करार होती, कोई भी संविदा होने से पहले, किसी भी संविदा का निर्माण होने से पहले हमेशा पहले करार होता है। तो हमें ये जानना होता है कि एक वैध संविदा के निर्माण के लिए क्या-क्या आवश्यक तत्व होने चाहिए। यानी कोई भी अगर हर करार तो इन्फोर्सेबल तो होगा नहीं, परिवर्तनीय विधि द्वारा होगा नहीं, तो कौन से करार जो है विधि द्वारा परिवर्तनीय होंगे उसके बारे में हम आज जानकारी लेते हैं। तो धारा 10 में यही बताया गया है कि कौन से करार जो है संविदा कहलाएँगे। अगर धारा 10 की कोई भी करार है, एग्रीमेंट है, अगर धारा 10 की शर्तों का पालन करता है तो वो संविदा उसको बोला जाएगा और विधि द्वारा वो परिवर्तनीय हो जाता है। उसके बारे में जानेंगे हम। तो यही जानेंगे कि वैध करार के यानी एक वैध संविदा के निर्माण के लिए, यानी जो करार होगा यानी वैध संविदा के निर्माण के लिए हमें किन किन आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है। तो सबसे पहले जो हम करार करते हैं तो सबसे पहले उसमें क्या होनी चाहिए, जो करार हम करते हैं पहले हम एग्रीमेंट करते हैं, वही एग्रीमेंट बाद में चल के क्या बनता है, कॉन्ट्रैक्ट बनता है, तभी वो लीगली इन्फोर्सेबल बाय लॉ हो जाता है, यानी उसका विधि द्वारा परिवर्तन ही करा सकते हैं। तो पहले हम एग्रीमेंट का ही निर्माण करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि धारा 10 के अंतर्गत वही करार संविदाएँ होंगी जो धारा 10 की शर्तों का पालन करेंगी। तो वो कौन सी शर्तें हैं, तो सबसे पहले ये हमें ये होना चाहिए कि सक्षम पक्षकार होनी चाहिए। यानी किसी भी एग्रीमेंट यानी किसी भी करार को संविदा होने के लिए सबसे पहले क्या होना चाहिए, सक्षम पक्षकार होने चाहिए। यानी जब हम जिस संविदा का निर्माण कर रहे हैं यानी एग्रीमेंट कर रहे हैं संविदा बनाने के लिए, तो हमें सबसे पहले क्या होना चाहिए, उस करार के जो पक्षकार होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, सक्षम होने चाहिए।
तो आपके, आपको ये जानकारी मैंने दे दिया है कि पहली शर्त है कि सक्षम होना चाहिए, पक्षकार हम हमेशा होना चाहिए सक्षम। और क्या होना चाहिए, उन पक्षकारों के बीच जो एग्रीमेंट कर रहे हैं उनके बीच कैसी, किस प्रकार की सहमति होनी चाहिए, तो सहमति जो है कैसी होनी चाहिए, तो ये आपकी सहमति जो है करार में स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए। तो सहमति की केवल परिभाषा जो बताया गया, केवल सम्मत की परिभाषा बताया गया है वो तेरह में बताया गया है, बल्कि स्वतंत्र सहमति की जो परिभाषा बताया गया है चौदह में बताया गया है। उसके अलावा जो है चौदह में ही जो है आप जब पढ़ेंगे स्वतंत्र सम्मत की, तो वहाँ से आपको जो दिया गया है पंद्रह से लेके बाईस के प्रभाव से मुक्त होनी चाहिए कोई भी एग्रीमेंट, तभी जाके वो एग्रीमेंट जो है संविदा बनता है। और क्या होना चाहिए, तो विधिपूर्ण प्रतिफल होना चाहिए, यानी भी किसी भी करार के लिए ये होना चाहिए, वो करार तभी कोई भी एग्रीमेंट तभी संविदा बनेगा, यानी इन्फोर्सेबल बाय लॉ होगा जब उसमें क्या होना चाहिए, प्रतिफल होना चाहिए। यानी बिना प्रतिफल, यानी प्रतिफल के अभाव में, यानी बिना प्रतिफल, प्रतिफल के कोई भी एग्रीमेंट अगर हम करते हैं तो संविदा नहीं बन पाएगा, यानी वो एग्रीमेंट ही रह जाएगा लेकिन कॉन्ट्रैक्ट वो नहीं बन पाएगा, इन्फोर्सेबल बाय लॉ नहीं हो पाएगा। और क्या जानना चाहिए, तो इसका जो उद्देश्य होना चाहिए वो विधिपूर्ण होना चाहिए, विधि के विरुद्ध नहीं होनी चाहिए। जो भी हम एग्रीमेंट करते हैं वो लॉफुल ऑब्जेक्ट होना चाहिए, यानी और, और क्या होना चाहिए, तो ऐसा करार जो हम जो कर रहे हैं उसे विधि के द्वारा अभिव्यक्त रूप से निषिद्ध या निषिद्ध घोषित न किया गया हो, अभिव्यक्त रूप से यानी औपचारिक रूप से उसे निषिद्ध घोषित न किया गया हो। यानी ये पांच जो है मुख्य रूप से देखा जाए तो चार ही दिखाता है, लेकिन हमने जब देखा तो उसमें पांचवा एक आ रहा है कि सबसे पहले क्या-क्या होना चाहिए आवश्यकता, एक वैध संविदा के निर्माण के लिए सक्षम पक्षकार होना चाहिए, उनके बीच स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए और विधिपूर्ण प्रतिफल होना चाहिए और विधिपूर्ण उद्देश्य होना चाहिए। और ऐसी संविदा यानी जो करार किया जा रहा है वो विधि द्वारा निषिद्ध न किया गया हो, अभिव्यक्त रूप से वो लिखा, उस पर अभिव्यक्त में लिखित या मौखिक रूप से जो है संसद के द्वारा जो है जो विधि बनाई गई है उसके खिलाफ नहीं होना चाहिए। जो चीज़ों को मना किया गया है उसके संबंध में आप एग्रीमेंट नहीं कर सकते हैं। अब किसी व्यक्ति की शरीर की संपत्ति की या शरीर को नुकसान पहुंचाने वाला आप एग्रीमेंट नहीं कर सकते हैं, वो मना कर दिया है। तेईस जब आप पढ़ेंगे तो विधिपूर्ण उद्देश्य के बारे में भी बताया गया और अन्य भी औपचारिकताओं को निभाना होता है। तो मुख्य रूप से यही पांच होते हैं, यही धारा टेन यही बताता है। ये अक्सर आपको एग्जाम हॉल में प्री में ये पूछता है कि संविदा की वैध शर्तों का संबंध किस धारा से दिया गया है, तो ये आपको लिखना होगा। धारा टेन पे आपको प्री में आपको जो है इसको सॉल्व करना होगा। और दिया गया है धारा ग्यारह भी इसी क्रम में हम पढ़ते हैं। धारा ग्यारह जो है संविदा की सक्षमता के बारे में बताता है कि जो संविदा के पक्षकार यानी जो, जो भी सक्षम पक्षकार यहाँ मैंने बताया है, तो सक्षमता का निर्धारण किससे किया जाता है, तो धारा ग्यारह से किया जाता है कि संविदा करने के लिए कौन से पक्षकार सक्षम है। तो जो भी व्यक्ति एग्रीमेंट कर रहा है, यानी एग्रीमेंट से ही तो आगे चल के संविदा का रूप लेगा जब इन्फोर्सेबल बाय लॉ होगा, यानी दस धारा दस की शर्तों का पालन करेगा तो, तो ऐसी स्थिति में जो है यानी जो व्यक्ति जिस विधि के अधीन है, यानी जिस विधि के अधीन अगर कोई एग्रीमेंट करता है, यानी अगर टीपीए के ही प्रॉपर्टी के अंतर्गत ट्रांसफर करता है, क्योंकि ये एक से लेकर पचहत्तर तक का जो सिद्धांत है ये समान सिद्धांत है, यानी ये सब पे अप्लाई करता है। यानी प्रॉपर्टी के ही संबंध में मान लीजिए कि जिस विधि के अधीन वो एग्रीमेंट कर रहा है संविदा बनाने के लिए, ऐसी स्थिति में उस विधि के अधीन क्या होना चाहिए, इस नियम के अंतर्गत प्राप्तव्यय होना चाहिए, उसे वयस्क होना चाहिए संविदा के निर्माण करते समय। और क्या क्या होना चाहिए, वह स्वच्छित होना चाहिए, और जिस जिस विधि के अधीन वो अध्यधीन है, जिस विधि से वो गवर्न हो रहा है, ऐसी स्थिति में उसे निर्हित यानी उस विधि के अंतर्गत उसे अयोग्य या निर्हित घोषित न किया गया हो, तभी वह एक सक्षम पक्षकार माना जाएगा और वैध संविदा वो कर सकता है। तो क्या एक नाबालिग व्यक्ति जो है संविदा कर सकता है, यानी नाबालिग व्यक्ति क्या संविदा कर सकता है? तो ऐसी स्थिति में पहले ही कंडीशन दे दिया गया है पहले में ही कि जो भी व्यक्ति संविदा करेगा वो प्राप्त है वह होना चाहिए। तो यहाँ पे एक केस है कि मोहरी बीबी बनाम धर्मदास केस, आप लोग खैर ऑलरेडी पढ़ ही चुके हैं, फिर भी मैं एक जानकारी दे दे रहा हूँ कि ऐसी स्थिति में जो है मोहरी बीबी बनाम धर्मदास के केस में यह स्पष्ट किया गया था, अवयस्क के साथ किया गया करार जो है वो शून्य होता है, इसी में ही बताया गया है। और नेक्स्ट जो है ये पूछता है अक्सर, ये केस भी पूछता है, और सक्षमता का जो निर्धारण किस सेक्शन में किया जाता है, तो धारा ग्यारह में प्री के क्वेश्चन में pcs_j के ये आता है। इस विषय को अच्छे से आप लोग पढ़ेंगे तो आगे चल के और भी काम आएगा। और क्या इसमें भी देखा जाए तो तीन तत्व सामने आते हैं धारा ग्यारह में। पहला, प्राप्तव्यय होना चाहिए, स्वच्छित होना चाहिए, और जिस विधि के अंतर्गत जो व्यक्ति संविदा कर रहा है, एग्रीमेंट कर रहा है संविदा करने के लिए, उसका आशय जो है उसे निर्हित घोषित न किया गया हो, तभी वह व्यक्ति सक्षम पक्षकार माना जाता है संविदा का निर्माण करने के लिए। दूसरी चीज यह है, अब धारा बारह हम पढ़ते हैं। बारह में यह बताया गया है कि स्वच्छता का संबंध क्या है। तो स्वच्छता एक मानक निर्धारित करता है, वो एक मानक है कि संविदा करने के प्रयोजन के लिए जो है किसको हम स्वच्छित, स्वच्छित मानेंगे, साउंड माइंड किसको मानेंगे और कौन व्यक्ति संविदा कर सकता है। तो क्या एक तो ये हो गया कि जो वयस्क होगा वो संविदा कर ले कर सकता है, जिसका संबंध धारा ग्यारह से बारह यह कहता है कि स्वच्छता का संबंध हम किससे लेंगे। तो क्या जो है, <clears throat> क्या वह हर व्यक्ति संविदा करने के लिए सक्षम माना जाएगा, स्वच्छित माना जाएगा, यानी साउंड माइंड का माना जाएगा। तो इसमें यह बताया गया दो तत्व इसमें भी सामने देखने को मिलते हैं। ये आपके प्री में अक्सर पूछता है कि स्वच्छता का प्रभाव क्या होता है और उसका मानक क्या है। तो यानी ये मानक, इसका संबंध किससे है, मानक से दिया गया है। तो कोई भी ऐसा व्यक्ति, इसमें लिखा है कोई भी, कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति संविदा के लिए स्वच्छित तब कहा जाता है जिस समय वो संविदा कर रहा है, वो संविदा के प्रयोजन को क्या करता हो, समझता हो। जब वो संविदा के प्रयोजन को कोई भी व्यक्ति यानी वयस्क हो, अब वह स्वच्छित तब माना जाएगा जब वो संविदा जिस प्रयोजन के लिए कर रहा हो उसको वो समझता हो।
और वो क्या करे, उस संविदा को जो कर रहा है उसके हितों पे पड़ने वाले प्रभाव को भी वो समझता हो कि हमारे ऊपर इस संविदा का क्या प्रभाव पड़ेगा, और युक्तियुक्त निर्णय लेने में वो क्या हो, समर्थ हो। यानी दो तत्व इसमें है धारा बारह में। तो ऐसी स्थिति में वो संविदा की यानी वो स्वस्थचित्ता का मानक ये निर्धारित करता है। यानी दो ही कंडीशन स्वस्थचित्ता का मानक जो है साउंड माइंड का निर्धारित करता है। यानी पहला हो गया, दूसरा हो गया। एक तो हितों पे अपने पड़ने वाले प्रभाव को जानता हो, और दूसरा जो संविदा कर रहा है वो संविदा के उद्देश्य को जानता हो, प्रयोजन को भी जानता हो कि उसका प्रभाव मेरे ऊपर किस प्रकार का पड़ेगा। दूसरी चीज ये दिया गया है इसी बारे में, ये बताता है अक्सर कि क्या विकृचित व्यक्ति जो है, एक विकृचित व्यक्ति है, प्राय जो है विकृचित रहता है, लेकिन कुछ अंतरालों पे वह स्वस्थचित हो जाता है, यानी साउंड माइंड का व्यक्ति हो स्वस्थचित हो जाता है। ऐसी स्थिति में संविदा कर सकता है जब वह स्वस्थचित रहे तो हाँ वो संविदा कर सकता है और ऐसी संविदा जो है वैलिड मानी जाएगी। और कुछ ऐसी दूसरा पॉइंट ये बताता है कि प्राय ऐसा व्यक्ति जो स्वस्थचित रहता है किंतु कुछ अंतरालों पे वो पागल हो जाता है, यानी विकृचित हो जाता है, ऐसी स्थिति में यानी विकृचित की स्थिति में अगर वो संविदा करता है तो क्या वो संविदा करने के लिए सक्षम माना जाएगा, क्या वो संविदा कर सकता है? तो ऐसी संविदा वो नहीं कर सकता, अगर करता है तो ऐसी संविदा भी शून्य माना जाएगा। यानी इस इस दृष्टांत में, इसमें देखिएगा धारा बारह में दो दृष्टांत दिया गया है, एक दृष्टांत है, दो दृष्टांत है रोमन, इसको अच्छे से आप लोग पढ़ लीजिएगा। दृष्टांत यानी धारा बारह में दो दृष्टांत है, ये प्री में ही दृष्टांत ही उठाकर पूछ देता है, इसके बारे में हमने बताया है। धीरे धीरे इसी क्रम में हम आपको एक बेहतर जो है नॉलेज देंगे ताकि आपकी अच्छी से तैयारी हो जाएगी। और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये जो मैंने ये बिंदु जो समझाया है भारतीय संविदा अधिनियम आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और नेक्स्ट वीडियो जो है अब क्रम में ही पढ़ते रहेगा। इसी के साथ अपनी बात को समाप्त करता हूँ। फिर मैं कहूँगा आपको जो भी अगर समस्या होगा कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए कि जो भी अगर कोई बिंदु आपको समझ में नहीं आता है तो उसको हम उस कमेंट बॉक्स के माध्यम से हम समझा देंगे आपको। और इसी के साथ अपनी बात को समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।